हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करें। तो दोस्तों, जैसे ही एक महिला को पता चलता है कि वो फाइनली माँ बनने वाली हैं, उनकी pregnancy कंफर्म हो चुकी है, तो होने वाले बच्चे को लेकर बहुत ज़्यादा खुशी भी होती है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है। लेकिन जैसे जैसे गर्भावस्था का समय आगे बढ़ता है, टाइम आगे बढ़ता है, तो होने वाले बच्चे के प्रति बहुत ज़्यादा चिंताएं भी बढ़ जाती हैं। और गर्भवती महिलाएं ये ज़रूर सोचती हैं कि हम कैसे पता करें कि हमारा बच्चा गर्भ के अंदर ठीक है या फिर नहीं। बच्चा ठीक ना होने पर, गर्भ में बच्चा ठीक ना होने पर क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं महिला को। तो आज का ये जो वीडियो है ना, इसी topic पे होने वाला है। ये चीज़ें दोस्तों आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों के बारे में अगर आपको पहले से ही पता होगा ना, तो कभी आपको दिक्कत नहीं होगी और आप टाइम से हॉस्पिटल पहुंच जाओगे। तो ये वीडियो आपकी बहुत ज़्यादा काम की है। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि समय रहते आप सब कुछ अच्छे से समझ लें।
तो
बने रहिए दोस्तों वीडियो के एंड तक और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है। और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे दबा लें। इससे दोस्तों क्या होगा कि जब भी हमारी वीडियो अपलोड होगी तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप नोटिफिकेशन के थ्रू ही वीडियो देख सकते हैं, आपकी काफ़ी मदद होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको अच्छे से समझाते हैं। उससे पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले लक्षण के बारे में बात करते हैं। pregnancy के टाइम पर जैसे जैसे गर्भावस्था का समय आगे बढ़ रहा है, अगर आपके बॉडी में जैसे कि बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ रही है, हाथों में आ रही है या फिर पैरों में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ रही है या फिर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ रही है, तो ऐसे में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, डॉक्टर से बात ज़रूर करनी चाहिए, ठीक है। नंबर टू, अगर आपको पूरी pregnancy बहुत जल्दी जल्दी हेडेक होने लगता है, बहुत जल्दी जल्दी सिर दर्द होने लगता है और ठीक ही नहीं होता है, बहुत जल्दी जल्दी सिर दर्द रहता है, तो ऐसे में भी दोस्तों आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए, हॉस्पिटल जाना चाहिए। ये भी जो लक्षण है वो unhealthy pregnancy का ही संकेत देता है। तीसरे लक्षण की बात करें तो वो है आपको बार-बार बुखार आ जाना, फीवर आ जाना। अगर आपको बार-बार बुखार आ जाता है, फीवर आ जाता है और एक दिन, एक दो दिन से ज़्यादा रहता है, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी pregnancy ठीक नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में भी आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। गाइस, चौथे लक्षण की बात करें तो वो है आंखों की रोशनी में धुंधलापन सा आना, मतलब आपको सही से दिखाई ना देना, आंखों की रोशनी में कमी आना, धुंधला सा दिखना, तो ये भी लक्षण unhealthy pregnancy के अंतर्गत आते हैं। ऐसे में भी आपको डॉक्टर से ज़रूर बात करनी चाहिए। अब हम पांचवें लक्षण के बारे में बताते हैं आपको। पांचवा जो लक्षण है वो ये है, अगर आपको pregnancy के टाइम पर आपको अपने बच्चे की हलचल फील ना हो, बच्चा किक ना करे, बिल्कुल भी मूवमेंट ना करे, तो आपको डॉक्टर से बात ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि भाई बच्चे की हलचल से ही सब कुछ पता चलता है कि बच्चा ठीक है या फिर नहीं। जब बच्चा हलचल ही नहीं करेगा तो भाई ये तो बहुत ज़्यादा खतरे वाली बात है ना। तो ऐसे में भी आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना है, ठीक है। आपको 4 महीने तक वेट करना है, पाँचों महीना जैसे ही स्टार्ट हो जाए तो आपको डॉक्टर से बात करनी है कि हमारे बच्चे ने अभी तक हलचल क्यों नहीं की है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और हाँ, पूरी pregnancy आप बच्चे की हलचल पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए। जब भी आपको लगे बच्चा हलचल नहीं कर रहा है तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, डॉक्टर से बात करनी चाहिए। आप छठवें लक्षण की बात करें तो वो है स्किन में बहुत ज़्यादा ईचिंग होना, बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या होना। खुजली बहुत ज़्यादा हो रही है, रैशेज हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा चकत्ते जैसे पड़ रहे हैं पेट पर, चेहरे पर, तो ऐसे में भी आपको हॉस्पिटल जाके अच्छे डॉक्टर का चुनाव करके आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। ये सारी बातें आपको शेयर करनी है। अब सातवें लक्षण की बात करें तो वो है अगर पूरी pregnancy में कभी भी किसी वक्त आपको अचानक से ब्लीडिंग हो जाती है तो ऐसे केसेस में आपको टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। जितनी जल्दी हो सके दोस्तों आपको हॉस्पिटल जाके डॉक्टर से बात करनी है, डॉक्टर को ये सारी चीज़ें बतानी है कि हमारी अचानक से ब्लीडिंग हो गई है, ठीक है, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो अब मैं आपको ये बताती हूँ आठवें लक्षण के बारे में। देखिए, काफ़ी गर्भवती महिलाओं को क्या होता है, पेट में दर्द बना रहता है बहुत जल्दी जल्दी। तो अगर पेट में दर्द की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, यानी कि आप सहन नहीं कर पा रही हैं, अगर आप सहन कर पा रही हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, गलत खान पान की वजह से पेट में दर्द की समस्या हो सकती है। तो खान पान का विशेष ध्यान रखें, हेल्दी और हल्का हल्का खाएं ताकि पेट संबंधी समस्याएं आपको ना रहे। वैसे तो मैंने pregnancy से जुड़ी बहुत सारी वीडियो अपलोड की हुई है, आप चैनल पर जाके भी वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि पेट में दर्द आपको बहुत तेज़ी से हो रहा है, आप सहन बिल्कुल नहीं कर पा रही है, या फिर दोस्तों आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द बना रहता है, प्राइवेट पार्ट में दर्द बना रहता है और आपसे सहन नहीं हो रहा है, तो आपको डॉक्टर से बात ज़रूर करनी चाहिए, डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें वो है अगर आपका पेट का जो आकार है वो टाइम से नहीं बढ़ रहा है, ठीक है, टाइम से नहीं बढ़ रहा है, तो ऐसे में भी दोस्तों आपको डॉक्टर को ज़रूर ये चीज़ बतानी चाहिए कि हमारा पेट टाइम से अभी तक क्यों नहीं बढ़ रहा है। हमारी pregnancy का तीसरा तिमाही चलने लगा है, काफ़ी गर्भवती महिलाओं के साथ ये चीज़ें होती हैं, सातवां महीना चलने लगता है, आठवां महीना चलने लगता है, लेकिन फिर भी उनका पेट कम निकलता है। तो आखिर इसका रीज़न क्या है, आपको सबसे पहले डॉक्टर से बात करनी चाहिए, ठीक है।
तो ये लक्षण जो है ये अनहेल्दी pregnancy का संकेत देते हैं।
तो जब।
जब भी दोस्तों इनमें से कोई भी लक्षण आपको दिखाई दे तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए और हाँ, एक अच्छे और बेस्ट हॉस्पिटल का ही आपको चुनाव करना है। ये चीज़ें आपको पहले ही पता होनी चाहिए। अच्छे हॉस्पिटल का चुनाव करना है ताकि दोस्तों आगे चलकर आपको दिक्कत ना हो और आपकी नॉर्मल डिलीवरी भी आसान से हो जाए। नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या खाएं क्या नहीं खाएं, नौवें महीने में क्या क्या करें, वीडियो चैनल पर है, आप चैनल पर जाके वीडियो देख सकती हैं। और हाँ, बस एक ही रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर दबा लें। आज की वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए take care and bye bye, जय हिंद।